हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल BeLAWgical में। और दोस्तों, डॉक्टर kafeel khan, डॉक्टर kafeel khan जो कि बाबा राघव दास मेडिकल कॉलेज गोरखपुर में लेक्चरर हैं और पेशे से डॉक्टर भी हैं, इन पर nsa के तहत कार्रवाई की गई थी, जिन्हें अभी रिलीज़ कर दिया गया। इस वीडियो में जानेंगे nsa है क्या, इन पे कैसे कार्रवाई की गई और इस nsa यानी national security act कहाँ से आया, क्या इसके प्रावधान हैं। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, डॉक्टर kafeel khan जी को सबसे पहले 13 दिसंबर 2019 द्वारा यूपी पुलिस की स्पेशल टास्क फोर्स की टीम यानी एसटीएफ ने गिरफ्तार किया मुंबई में और उन पर चार्ज लगाया भड़काऊ भाषण देना, उकसाऊ भाषण देना, जो कि उन्होंने anti CAA citizenship amendment act के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में धरना प्रदर्शन के दौरान दिए थे, ऐसा मानना था यूपी पुलिस का। और उन पर एफआईआर लॉन्च की गई कि जो उन्होंने उकसाऊ और भड़काऊ भाषण दिए थे वो कम्युनिटी के लिए, वो समुदाय के लिए हानिकारक थे, वो आपस में फूट डालने का काम करते हैं, वो भाईचारा ख़त्म करते हैं, वो लॉ एंड ऑर्डर बिगाड़ने की बात करते हैं। ठीक, उन पर इस पर चार्ज लगाया गया और एफआईआर लॉन्च की गई। फिर उन्हें अलीगढ़ कोर्ट द्वारा 10 फरवरी 2020 को अलीगढ़ कोर्ट द्वारा बेल दी दी गई, जमानत दे दी गई। लेकिन 3 दिन बाद ही यानी 13 फरवरी 2020 को उन्हें फिर से रिएस्ट कर दिया गया, फिर से रिएस्ट कर लिया गया और इस बार उन पर चार्ज लगाया national security act का। हाँ जी दोस्तों, सही सुना आपने, national security act यानी राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम। अब ये आया कहाँ से, क्या इसके प्रावधान हैं, देखते हैं। रोलट बिल का नाम तो आपने सुना ही होगा। रोलट बिल जिसके एवज में, जिसके संबंध में जलियांवाला बाग कांड हुआ था। तो ये जो कानून है, ये कानून चाहे nsa हो चाहे रोलट बिल हो, और भी कानून जो बताऊंगा अभी, वो सारे प्रिवेंटिव डिटेंशन यानी निवारक निरोध, जिसे नज़रबंदी भी बोलते हैं, इससे रिलेटेड हैं, इससे संबंधित हैं, इस बिहाफ पर यहाँ पर अरेस्ट किया जाता है। तो रोलट बिल जो था वो एक निवारक निरोध कानून था, प्रिवेंटिव डिटेंशन बेस्ड कानून था, जिसके तहत आप भारत के किसी भी नागरिक को बिना किसी सबूत के, बिना कोई अधिकार दिए हुए उसे कि उसके पास क्या अधिकार होंगे क्या नहीं, वो सब कुछ ना दिए हुए आप उसे डिटेन करके रख सकते हो। ये रोलट बिल कहता था और इसके विरोध में धरना प्रदर्शन हुआ, जलियांवाला बाग कांड हुआ। उसके बाद में दोस्तों फिर होता क्या है, डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट आया नाइनटीन थर्ट नाइनटीन फिफ्टीन में, और जो रोलट बिल को लाने वाली रोलट कमेटी थी उसने ये सजेशन दिया, उसका ये मानना था कि डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट जैसा कानून भारत के अंदर हमेशा के लिए लागू होना चाहिए।
ठीक है। फिर उसके बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया। इसमें स्टेट को पावर्स दी गई कि अगर कोई भी व्यक्ति खतरा बन रहा है भारत के लिए, भारत की एकता से रिलेटेड, भारत की अखंडता से संबंधित, भारत की सुरक्षा से संबंधित, लॉ एंड ऑर्डर खतरे में है, तो आप प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ, निवारक निरोध कानून के अंतर्गत उसे डिटेन करके रख सकते हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में ये पावर दी गई स्टेट को। उसके बाद में प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट 1950 आया और ये एक्ट जिसे पीडी एक्ट बोलते हैं, ये 1971 तक भारत में लागू रहा, जब तक मीसा एक्ट नहीं आ गया। मीसा एक्ट था maintenance of internal security act, maintenance of internal security act 1971 में आया और ये एक्ट मैं यानी मीसा एक्ट 1977 तक लागू रहा। 1977 से लेके 1980 तक, ठीक है, हमारे गणतंत्र भारत के इतिहास में यही समय ऐसा था जब कोई भी प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ, कोई भी निवारक निरोध जैसा कानून हमारे भारत के अंदर नहीं था। तीन साल के लिए ऐसा कोई कानून नहीं था। फिर 1980 में national security act आया, जो कि निवारक निरोध कानून के बारे में बात करता है, प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में बात करता है। इसके प्रावधान क्या हैं जानते हैं दोस्तों। nsa के अंदर अगर कोई भी व्यक्ति, कोई भी भारत का नागरिक है, चाहे वो भारत का नागरिक नहीं भी है, वो फॉरेनर भी है, अगर वो भारत की एकता, भारत की अखंडता, यहाँ के लॉ एंड ऑर्डर, यहाँ की सुरक्षा से संबंधित अगर खतरा बनता है तो उसे नज़रबंद करके रखा जा सकता है, उसे डिटेन करके रखा जा सकता है। और इसमें मैक्सिमम पीरियड जो होता है वो बारह महीने होता है, यानी एक साल। एक साल के लिए आप किसी को भी नज़रबंद करके रख सकते हैं। जो मतलब पुलिस है, जो भी अथॉरिटीज़ है, वो उसको नज़रबंद करके रख सकती हैं, उसे डिटेन करके रख सकती हैं। और एक बार में ये ऑर्डर तीन महीने के लिए पास होता है और ऐसे ही करके तीन महीने, तीन महीने, तीन महीने, तीन महीने करके मैक्सिमम एक साल तक के लिए आप डिटेन करके रख सकते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, national security act, इसमें टोटल अट्ठारह धाराएं हैं, टोटल अट्ठारह धाराएं हैं। और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है या फिर कमिश्नर ऑफ पुलिस कह लीजिए, अपने जुरिस्डिक्शन के हिसाब से वो ऑर्डर पास करता है किसी को भी डिटेन करने के लिए। और जो भी बिहाफ होता है, जो भी कारण होता है किसी को भी डिटेन करने का, वो राज्य सरकार से बारह दिनों के अंदर अप्रूव कराना होता है। अगर राज्य सरकार उसे सही मानती है तो अप्रूव कर देती है, सहमति जता देती है। बारह दिनों के अंदर अगर सहमति जता देती है तो डिटेन कर लिया जाता है, और अगर उस पर असहमति नहीं जताती है, अप्रूव नहीं करती है, तो वो डीएम का ऑर्डर, वो कमिश्नर पुलिस का ऑर्डर निरस्त हो जाता है ऑटोमेटिकली, और पर्सन को डिटेंशन डिटेंशन से रिहा कर दिया जाता है। अब इसमें हुआ क्या कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जी थे, डॉक्टर kafeel khan वाले केस में उन्होंने ऑर्डर पास किया था और कहा था कि इंटेलिजेंस की बिहाफ पर उन्हें ऐसी खबर मिली कि वे ये व्यक्ति समाज के लिए खतरा बन सकता है, लॉ एंड ऑर्डर के लिए खतरा बन सकता है, भारत की सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है, समाज की सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है। इस बिहाफ को देखते हुए उन्होंने इस पर nsa के तहत कार्रवाई की। जब मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंचा तो इलाहाबाद हाई कोर्ट में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि जितने भी उस पर आरोप लगाए गए डॉक्टर kafeel khan जी पर, वो सभी जो है निरस्त किए जाते हैं। ऐसा कुछ भी उन भाषण में जो कि एएमयू में दिए थे सीएए के विरोध के दौरान, ऐसा कुछ भी उनमें नहीं पाया जाता है जो कि भारत के लॉ एंड ऑर्डर, कम्युनिटी के लॉ एंड ऑर्डर को हार्म करता हो। बल्कि जो उनके भाषण दिए गए थे वो तो उसकी एकता को, उसकी अखंडता को, भारत की एकता और अखंडता को बनाए रखने की बात करते हैं। ठीक है दोस्तों, प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंतर्गत जो हमारे राइट्स दिए गए हैं आर्टिकल 22 में 24 घंटे तक मैक्सिमम पीरियड तक आपको थाने में रखा जाएगा, 24 घंटे के बाद मजिस्ट्रेट के पास पेश किया जाएगा और अपनी पसंद का कानूनी सलाहकार आपको चुनने की जो है परमिशन होगी। ये सभी प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के तहत आपके निरस्त हो जाते हैं, निरस्त कर दिए जाते हैं। आर्टिकल 22 के जितने भी आपके पास अधिकार होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको समझ आया होगा कि national security act है क्या। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है then please like, share, comment and suggestion भी दीजिएगा साथ में कि हम इसे और कैसे अच्छा बना सकते हैं, कैसे बेटर बना सकते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care, good day, मिलते।